खबर के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्लिक कीजिए बेल आइकोन आओ बने रेगे हमारी साथ। उसकी खुद की वकील भी लिप्त थी। महिला ने आरोप लगाया कि जब वह सुबह सुबह मादि वाक्त पर गई थी तो कुछ बहुत सवारों ने उन पर हमला किया था। और जाते और एक चिट फोग दिया जिस वर लिखाता केस वापस ले लो। इस मामले में जब पुलिस ने सीसी टीवी कुछी भूटेज निकलवाई और तीन हमलावरों को गिरफतार किया तो बाद में पता चला कि महिला ने खुद ही अपने उपर हमला करवाया था। पुलिस में जिसके उसे आरोप लगाया था। उसको कोड में अभी तक लेकर आयो है, अभी तक रिमांड लहीं वीडियो में मैजिश्ट अभलेबल नहीं है, बट अट लिस्ट वन गुड तिंग इस तो कॉस्टडी में और इन्वेस्टिकेशन हो दिस्ता में आगेश चल रहा है। लेकिन जो केस है, क्योंकि रेव का केस हाला है और आपने ओपर जो हम्ला उसने करवाया था, आरोप लगा था, बाद में उसके वकील नगा, उसके केस नगी है। उसमें उनोंने पॉस्परिसी का चार्ज़ देग उसको आजिया हो लेगी। तो आज जिमान होने की सब्वाना डिपेंग करता है जचे सब्लेबल होगा तो अधर्वाइस समझेबाश 24 घंटे का साभए उसको आजिर करने के लिए उसके तकल आजिर करते सो गए करते इसे दो करने की मानस्क्ता है जूटे आरोफ लगाने की तो आप उसके पहले वाले आरोफ को जो जूड का चारज इसकी जाका गारिटी दैसकते हैं इस तरह से इस जट्टा की वज़ते कि तरंट उसके रेट पिके से बहुत ही फाइदा होगा, अदर्वाइस उसके तरंट वा से इंडीपेंडेंट माटेरियल है जो दिखाने के रेट नहीं हुआ है, बट इसके शोह भी जादा फाइदा होगा.